अलो प्रेंट्स गूड़ मॉनिंग तो कल हमने पिछले लेक्चर में देख लिया था कि Đिस्टिव्यूजन हमारा कुछ इस तरह से आया था इस्टिवूजन हमने इस्टिवूजन देख लिया था strain distribution हमने देख लिया था जिसमें ये बताया था कि concrete का section fail होते समय जो concrete जो है concrete में maximum जो strain level है concrete के fail होते समय वो 0.0035 से कम नहीं होना चाहिए जो मैंने आपको पिछले video lectures में discuss कर लिया था और steel के अंदर steel के अंदर fail होते समय steel के अंदर maximum strain level 0.002 plus 0.87 से कम नहीं होना चाहिए थी ये मेरी बात ही हो गई थी अब अगर आज मैं देखना चाहूं कि maximum depth of neutral axis में किस तरह से calculate करने वाला हूं देखो तीन तरह के section होते हैं आज सब के उपर अपन डिसकस करने वाले हैं balance section under reinforce section और over reinforce section तो क्या होते हैं वो सब अपन आगे डिसकस करने वाले हैं पहले मैं इसमें बात करूं मुझे पता है कि बीम का compression zone के top से center of reinforcement तक effective depth small d होती है तो मुझे पता है कि strain distribution यहां सरिये के center पर आएगा इसलिए सरिये के center यह मैंने distance मुझे पता है कि यह अगर मैंने d ले लिया यह मुझे पता है यह d है और यहां पर यह जहां पर कोई force नहीं था या कोई strain नहीं था maximum depth of neutral axis को मानलो मैंने कह दिया कि यह मेरा x u है क्योंकि balance section के maximum depth of neutral axis अभी निकालने वाला हूं balance क्या होता है वो भी मैं भी आपको आगे discuss करने वाला हूं तो मैंने यह देखा कि यह मेरा जब x u हो गया तो नीचे वाली जो distance से मेरी यह मेरा किसकी बराबर रह जाएगा d minus x u क्योंकि d से x u गटा दो अब मैं देखता हूं कि किस तरह से निकालने मुझे पता है दो triangle है तो आपने देखा होगा कई बार आप जब कई बार जब math में भी आपने पढ़ा होगा कि कुछ इस तरह की जैसे आपका कोई चीज है आपका मानलों 2 triangles है आपके या यह मैं कहूं कि यह मेरे triangles है मुझे यह value पता है मानलो 5, मुझे यह पता है मानलो 4, 3 पता है और मुझे यह पता है कि यह मेरी 2 है, 2 meter है मुझे ये निकालना है तो मैं कैसे निकालता था आधार बटे लंब 2 बटे 5 बटे बराबर आधार बटे लंब x बटे 3 multiply कर लो 6 बराबर 5 x x बराबर 1.2 निकल कर आपका आजाए गए ये distance क्योंकि ये समरूप तिरभोजे दोनों तो मैं ये देखता हूँ कि जब मुझे पता टोटल डी है ये x u है थी इसको कैसे मैं निकालने वाला हूँ यहाँ पर मैंने देखा आधार बटे लंब और आधार बटे लंब तो मैंने देखा x u x u आधार बटे लंब x u upon 0.0035 बराबर आधार बटे लंब नीचे वाला कितना है आधार d minus x u upon लंब 0.002 0.87 sigma y upon इस अब मुझे पता है कि इस young modulus of steel इस कितना होता है young modulus of steel कितना होता है आपका 200 gp लेते हैं 200 गेगा पास कर लेते हैं मैं कहूं कि 200 गोणा 10 की घात 3 Newton per mm square हम लेकर चलते हैं इस्टील के लिए young modulus क्योंकि young modulus का तुम मुझे पता है आईए शार्च छप्पर ने भी बोला सीधा कि 200 gp मैं young modulus of steels लेकर चलता हूं तो जैसे ही मैं इसको यहां रखने वाला हूं तो x u बराबर 0.0035 बराबर d minus x u upon 0.002 plus 0.87 sigma y upon yes 200 गोणा 10 की घाती जब आप इसको solve करेंगे इस पूरी equation को solve करेंगे multiply कर लेंगे ऐसे वज़गुणा कर लेंगे इस तरह सी कर लेंगे तो एक relations यहां निकल के आता है x u बराबर 700 d upon 1100 plus sigma y यह relations आपका निकल कर आता है आप यहां multiply करोगे तो बस अब क्या करना है आपको आपने देखा कि maximum depth of neutral axis जो है आपका grade of steel पर निर्भर करती है किसके उपर निर्भर करती है grade of steel पर निर्भर करती है grade of जो है effective depth of beam पर निर्भर करती है तो कई बार आप से पूछ लेता है कि maximum depth of neutral axis बताईएगा मेरे को कि किसके उपर निर्भर करती है तो आप से कहता है grade of steel, second वो कहता है grade of steel, second वो बोलता है grade of concrete, third बोलता है दोनों पर, fourth नमबर बोलता है किसी पर भी नहीं, तो आप कहोगे कि केवल और केवल किसके ओपर depend करती है, grade of steel पर depend करती है, अब मैं देखना चाहरा हूँ कि मेरे को ये, ये क्या है आपका maximum depth, maximum depth of neutral axis for balanced section, balanced section की maximum depth of neutral axis कितनी निकल के आएगी, तो मैं देखना है कि fy 200 के लिए कितना होगा, तो मैंने ये देखा कि fy 200, fy 200 के लिए जब मैं चेक करूँगा, तो यहाँ fy बोलो या कहों कि sigma y 200, या कहों mild steel के लिए मैं चेक करने वाला हो, तो sigma y की जगे कितना रख दूँगा, 250 यहाँ पर रख दूँगा, तो x u बराबर जो निकल के आएगा, वो 0.35d आपका निकल कर आ जाएगी, या मैं कहूँ कि x u upon d का जो ratio है, वो 0.35 निकल कर आ जाएगी, इसी तरह से मैं कहूँ कि fy 415 के लिए कितना होना है, तो आप देखेंगे कि 4 fy 415, 4 fy 415, तो कुछ नहीं करना, इस फर्मूले में जो x u बराबर 700 d upon 1100 प्लस 0.86 y था, इसमें 415 रख देंगे, तो x u जो निकल के आएगा, वो 0.48d निकल कर आता है, मतलब यह कहो कि x u upon d का जो रेशो है, वो 0.48 आपका निकल कर आ जाएगा, इसी तरह से क्योंकि तीन ग्रेड आपकी स्टील की है, fy 200, जिसे आप mild श्टील कहते हैं, fy 415 और fy क्या है, 500, जिन्हें आप hyst bar, h s y d bar, high strength yield deform bar के नाम से भी जानते हैं, तो उसी तरह से fy 415 के लिए देखेंगे, fy 415 तो हो गया तब 500, तो x u बराबर में देखूंगा, 0.46 d निकल कर आपकी आती है, या यह कहो, या यह कहो कि x u upon d का जो रेशो है, वो 0.46 आपका निकल कर आता है, तो अभी हमने क्या सीखा, कल हमने देख लिया था, इस पिछले lecture में, कि maximum strain concrete में 0.0035 होती है, still में 0.002 plus 0.87 sigma y upon es होता है, तो इस की साहिता से, इस graph की साहिता से, मैंने maximum depth of neutral axis को निकालना चाहा, कि balance section के लिए maximum depth of neutral axis कितना होने वाला है, तो आपने देखा कि आधार बटे لم, बराबर आधार बटे لم से, जब मैंने यहाँ इसको solve किया, तो एक relation मेरे पास निकल के आता है, x u बराबर 700 d upon 1100 plus 0.87 y, फिर बोल रहाँ, यहाँ मेरा एक question बन जाता था, कि जो maximum depth of neutral axis है, वो किसके उपर depend करती है, option a grade of steel, option b grade of concrete option c, दोनों पर किसी पर नहीं, तो केवल और केवल grade of steel पर निर्भर करती है, फिर मैंने यहाँ fy 2500 के लिए देखा, maximum depth of neutral axis balance action की point 3.5 आती है, 415 के लिए देखा, point 48 d आती है, और 500 के लिए देखा, point 46 d निकल कर, आती हैं मैं maximum depth of neutral axis निकालना सीख गया हूँ, balance action के लिए, maximum depth of neutral axis मेरा कितना निकल कर आ रहा है, तो मैंने देखा, तो मैंने देखा कि for balance action, for balance action, maximum depth of neutral axis, for FYD ISO, XU बोल सकते हैं, या XM बोल सकते हैं, maximum depth of neutral axis को XU भी बोल सकते हैं, XM भी बोल सकते हैं, XC भी बोल सकते हैं, ultimate depth of neutral axis, maximum depth of neutral axis, critical depth of neutral axis, कोई भी वर्ड इसके लिए मैं यूज कर सकता हूँ तो x u जो है मेरा 0.35 d निकल के आया था इसने का 4 fy 415 के लिए x u जो है 0.48 d निकल के आया और 4 fy 500 के लिए x u बराबर 0.46 d निकल कर आ गया मेरा अब मैं आपसे बात करता हूँ कि यह तो balance section के लिए निकल के आ गया अब section basically होते कितने तरह के तो यह कहता है कि concrete जो rcc section है वो तीन तरह के होते है तो यह कहता है कि types of जो है rcc section types of rcc section तो यह कहता है कि rcc sections को तीन प्रकार से classified किया जाता है कितने प्रकार से classified किया जाता है तीन तरह से तो यह कहता है कि rcc section rcc section are classified as three types as three types कौन कौन से types होगे number one जो मैंने अभी पढ़ा कि balance section balance section number second मैंने पढ़ा under reinforced section under reinforced section और third one जो पढ़ा over reinforced section over reinforced section तो आपने देखा कि का मतलब क्या होता है balance section का मतलब क्या है under reinforced section का मतलब क्या है और over reinforced section का मतलब क्या है देखो नाम से ही पता चलता है कि balanced section balance section का मतलब क्या है ये कहता है कि ऐसा section जिसमें दोनों क्योंकि concrete जो है steel और concrete से मिलकर बनी है steel भी लगा हुआ है concrete जिसमें concrete और steel दोनों के अंदर जो stress age है fail होते समय उनकी maximum permissible limit तक पहुँच जाए या ये कहो कि जो maximum strain level था अभी मैंने देखा था 0.0035 और जो steel में आया था 0.002.37 सिग्मा वाई तक पहुच जाए अर्थात दोनों चीजे steel और concrete एक साथ एक time पर अगर fail हो जाए तो इस तरह का जो section है वो balanced section कहलाता है कौन से section कहलाता है आपका balanced section कहलाता है balance section की definition को मैं दो-तीन तरह से समझ सकता हूँ कि कौन सा section मेरे को balanced section कहलाएगा क्योंकि मान लो आपको कोई एक section दे दे और वो कहे कि बताओ ये section कौन सा होगा ये under होगा over होगा balance होगा सबसे पहले आप उसका देखेंगे कि ये किस category में section जा रहा है तो ये कहता है कि balance section के लिए क्या होगा balanced section तो कौन सा section balance section होगा ये कहता है कि ऐसा section जिसमे steel और concrete दोनों के अंदर जो stress age है उसकी permissible limit तक पहुँच जाएं कैसा section कहलाता है balance section कहलाता है तो ये कहता है eight types of section eight types of section in which in which the permissible in which the permissible stresses are reached the permissible stresses are reached within permissible limit are reached simultaneously ये बहुत important word है simultaneously simultaneously का मतलब क्या है एक साथ एक साथ हो जाए are reached simultaneously within permissible limit उनकी permissible limit तक at the time of at the time of failure at the time of failure क्या कहना चाहा रहा है कि ऐसा section जिसमें उस section को fail होते समय जो stresses है एक साथ उनकी permissible limit तक एक साथ पहुँच जाती हो क्या क्या सा section कहलाता है balance section कहलाता है या मैं क्या कह सकता हूँ इसको दूसरी तरह से भी बोल सकता हूँ इसकी बात कर रहा था strain भी बोल सकता हूँ कि strain जो level है maximum जो strain level है एक साथ दोनों में उनकी permissible limit तक पहुँच जाए balance section कहलाता है अब मुझे कैसे पता लगएगा कोई balance section आपका कि balance है under है या over है तो मैं देखूँगा कि मैं जब मैं उस concrete मालों में कोई कोई यह beam दे दिया गया मुझे इसमें कैके इसमें कुछ सरीय लगे हुए तीन सरीय लगे है आपके है चार सरीय लगे बताओ यह कौन सा section होगा तो मैं यह देखूँगा कि force of compression force of compression बराबर force of tension करके देखूँगा force of compression point 36 sigma ck b into x जो मैं करा चुका हूँ आपको पिछली लेक्षन force of tension point 80 sigma y upon a st होता है तो यहां से मैं x निकालूँगा x x क्या है कि इस section की depth of neutral axis कहां से गुजर रही है तो मैं देखा x जो मैं निकालूँगा तो point 87 sigma y a st upon point 36 sigma ck b यहां से इस section की depth of neutral axis निकल के आएगी की वास्तम में इसकी depth of neutral axis कहां से निकल लेकिए कुछ नहीं किया मैंने force of compression देखो point 36 point 36 सिगमा ck grade of concrete आपको किशन में given करेगा वो b इसकी width of beam है x इसकी depth of neutral axis से जहां से निकल रहा होगा बराबर point 87 sigma y a st जो मेरे को point 87 sigma y design stage था a st area of street इसको मैंने देखा तो यहां से x निकल कर आगे एक बी इस section की depth of neutral axis कहां से निकल रही है अब इसे मैं check for action check for action xm मुझे पताई है कि भई मैं अगर fy 200 है तो मैं देखा था point 35 d लूँगा अगर fy 415 है तो point 48 d लूँगा और fy 500 है तो point 46 d आपका ले लेंगे तो मैंने उस section का x निकाल लिया मुझे उस section का grade of steel की अनुसार xm पता है तो यह कहता है कि balance section के लिए for balanced section for balanced section यह कहता है x बराबर xm मतलब x यहाँ पर यह जो x है एक तरह से इसकी actual depth of neutral axis की वास्ता में कहा से निकल रही है actual depth of neutral axis है actual depth of neutral axis है तो आप कहोगे कि यदि किसी section की actual depth of neutral axis maximum depth of neutral axis बोलो या critical depth of neutral axis बोलो या ultimate depth of neutral axis के बराबर है तो इस तरह का जो section है वो कौन से section कहलाता है balanced section कहलाता है वापिस उनने balance section को कई तरह से मैं define कर सकता हूँ मैंने का x बराबर action मतलब यदि किसी section की actual depth of neutral axis critical depth of neutral axis के बराबर है या दोनों concise कर रही है concise का मतलब क्या है एक ही point से निकल रही है मैं यह कहता हूँ कि यहीं पर तो इसकी x है माहनी चाहिए थी और यहीं पर इसकी x है एक ही point पर concise कर जाती है तो इस तरह का जो section है वो balance section कहलाता या मैं कहूँ कि ऐसा section जिसमें concrete और steel दोनों के अंदर जो permissible strain है या जो strain level है उसकी permissible limit तक पहुँच जाए या मैं कहूँ कि stress जो है उसकी permissible limit तक एक साथ पहुँच जाए तो यह जो section है balance section कहलाता है अब मैं देखता हूँ under reinforced section कि बही under reinforced section कौणसा section होगा तो मैंने देखा कि under reinforced section कौणसा होगा second मैंने कहा under reinforced section under reinforced section under reinforced section नाम से ही पता लग रहा है कि सरिया कम है मतलब अब सरिया कम का मतलब यह नहीं कि जो कोड ने बोल रखा उससे कम है इसका मतलब जितना लोड उसको रजिस्ट कराना था ना उतना तो सरिया है लेकिन कॉंक्रीट को एक्सेस कर दिया गया है मालो मैं ये कहूं कि मैं 500 किलो न्यूटन लोड मेरे को register कराना है तो सरिया इतना है जो 500 को register कर सकता है लेकिन concrete का जो section है उसका size बढ़ा दिया वो हो सकता 600 किलोनीट लोड ले वो हो सकता है 700 किलोनीटर लोड क्योंकि balance तो इस तरह करेगा कि अगर सरिया आप 500 लेगा तो concrete भी 500 पर ही fail हो जाएगा अंडर में क्या होगा कि इसका मतलब कि ऐसा सेक्षन जिसमें सरिया पहले फेल हो जाएगा क्योंकि आपने देखा ना मैं कहा रहा हूँ अंडर रीनफोस्ट है मेरे को 500 किलोनिटर रजिस्ट कराना है अब सरिया तो 500 लेते ही फेल हो जाएगा लेकिन हो सकता कॉंक्रीट 600 ले ले 700 ले ले मतलब कॉंक्रीट फेल नहीं हो रहा तो मैं क्या कहूंगा मैं कहूंगा कि ऐसा सेक्षन जिसमें फेल होते समय जो इस्ट्रेसेज है वो इस्टील के अंदर तो पर्मिसिवल लिमिट तक पहुंच जाती है लेकिन कॉंक्रीट के अंदर नहीं पहुंचते क्योंकि कॉं steel के अंदर permissive limit तक पहुँच जाती हो या concrete के अंदर permissive limit तक नहीं पहुचती हो under reinforce section कहलाता या strain wise देख लो वो कहता है एक ऐसा section जिसमें strain जो है steel के अंदर permissive limit तक पहुच जाता है fail होते सक्वें लेकिन concrete के अंदर नहीं पहुचता है क्या कहलाता है आपका under reinforced section कहलाता है तो under reinforced section मैंने देख लिया कि अब इसको मैं और केश समझ सकता हूँ उसी तरह जिसे मैंने पीछे बोला था या मैं कहूँ if x less than xm x less than xm का मतलब क्या है कि actual depth of neutral axis कम होगी maximum depth of neutral axis ज़्याद हो क्योंकि आप देखो न compressive force ज़्यादा रजिस्ट कर सकते हैं concrete का section बड़ा है तो जिधर ज़्यादा force रजिस्ट करने के चमता थी neutral axis उदर की तरफ ही क्या हो जाती है shift हो जाती है जिधर एक तरह से ज़्यादा forces होगा उदर की तरफ आपका shift हो जाती है तो मैंने ये देखा कि अगर मैं बात करता हूँ under reinforcement section के लिए तो ये xm अगर है xm का मतलब maximum depth of neutral axis अगर ये है तो इसका जो actual depth of neutral axis होगा वो कुछ इस तरह से आपका होना है तो ये जो section है क्या कहलाता है under reinforced section कहलाता है थर्ड बात किया मैंने over reinforced section थर्ड बात करता हूँ over reinforced section अब over reinforced section कौन सा होगा ये कहता है कि ऐसा section देखो नाम से ही पता लग रहा है कि ऐसा section जिसमें सरिया ज़्यादा है क्योंकि over का over reinforced वही बात है कि सरिया जादा का मतलब एक सरिये को access डाल दिया गया है सरिये की quantity बेवजे बढ़ा दी गई है अब आप यह देखो कि जब सरिया जादा है तो पहले कौन फेल होगा concrete फेल होगा तो आप यह कहोगे कि ऐसा जिसमें concrete पहले हैलोता हो सरियाय फेल नहीं होता हो यह काऊँ के ऐसा section जिसमें फेल होते समय concrete के अंदर strides जो है उसकी ultimate limit तक पहुंच जाती है लेकिन सरिये के अंदर stresses नहीं पहुंच काती है यह कऊँ कैसी section जिसमें maximum straight level है concrete के अंदर उसकी permissive limit तक पहुंच जाता है लेकिन steel के अंदर नहीं पहुंचता है क्या कहलाता है over reinforce section कहलाता over reinforce section में मैं क्या देखने वाला हूँ अब मैंने देखा कि सरिया ज़्यादा है neutral axis नीचे की तरफ shift हो जाएगी मतलब if x greater than xm तो ये जो section है कौन से कहलाएगा आपका over reinforce section कहलाएगा क्योंकि मैंने ये देखा कि ये maximum depth of neutral axis आपका xm है तो actual depth of neutral axis कहीं यहाँ shift होकर आ जाएगी तो ये मैंने देख लिया ये x आपका हो गया तो इस तरह से तीनों sections के बारे में मैंने बात किया कि under reinforce section कौन सा होता है over reinforce section कौन सा होता है और आपका balance section कौन सा होता है तो मैंने देखा for balanced section for balanced section balanced section के लिए देखा x बराबर xm कि maximum depth of neutral axis actual के बराबर है for under reinforce section under reinforce section में मैं देखूंगा under reinforce section यह कहता है कि x less than xm actual depth of neutral axis छोटी है maximum depth of neutral axis क्या है बड़ी है यह कहता है for over reinforced section over reinforced section over reinforced section यह कहता है x greater than xm कि उसका actual depth of neutral axis बड़ा है नीचे की तरब shift हो गया है और maximum depth of neutral axis छोटा है तो इससे आगे फिर हम सीखेंगे कि moment carrying capacity of singular reinforcement किस तरह से calculate करते हैं आपका giver arm किस तरह से होगा अगर यह video lecture आपको पसंद आ रहे हो तो please like और share कर दे और अपने channel को subscribe कर ले ताकि time to time आपके पास video lectures की information आती रहे Thank you